Hello friends, I am dr kamla Upadhyay. Friends, आज के लेक्चर में हम Snow Trout Farming की बात करेंगे। Snow Trout जो कि एक fish है जो हिमालयन रीजन में ही मिलती है और Cold Water Fisheries के अंदर इसको कल्चर किया जाता है। तो चलिए इस fish के बारे में थोड़ा जानें कि इसको कैसे इसको कल्चर किया जाता है, कैसे इसका कल्चर स्टार्ट हुआ और स्टार्टिंग में इसकी क्या स्टेज थी और आज जो इसकी Farming है वो कहाँ तक पहुँची है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, Snow Trout Farming के बारे में हम जानें तो पहले हम जान लें कि ये Snow Trout क्या है, क्योंकि मुझे लगता है कि आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे, ऐसे आपके फ्रेंड्स होंगे जिनको Snow Trout के बारे में पता भी नहीं होगा कि ये है क्या आखिर। ठीक है, तो जो Snow Trout है ये दरअसल एक fish है और ये जो fish है ये Cold Water Fisheries की सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट fish है। इसको कमर्शियली इसको ग्रो करने के लिए अलग-अलग जो हमारे जो इंस्टीट्यूशन हैं, रिसर्च सेंटर्स हैं Fisheries के, वहाँ पे इनको ग्रो करने के लिए कोशिश की जा रही है। क्योंकि ये Cold Water Fisheries के अंदर आती है। Cold Water Fisheries के अंदर आती है कहने का मतलब है कि ये जो हमारे हिमालयन और सब हिमालयन रीजन में ये मिलती है। ठीक है, तो वहाँ पे मिलने का मतलब है कि ये ठंडी जो रिवर्स हैं, यानी कि जो बर्फ का पानी है जिनमें, अ, जिन नदियों में, वहाँ पे ही मिलती हैं। इसका मतलब गर्म इलाके में ये नहीं रह सकती हैं। तो इनको कमर्शियल इनका प्रोडक्शन करने के लिए जो डिफरेंट हमारे जो इंस्टीट्यूट है, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ पे इनको ग्रो किया जा रहा है। इन्हीं में आपने एक नाम आपने सुना होगा कि भीमताल, भीमताल जो Fisheries का रिसर्च सेंटर है, वहाँ पे भी इसको कल्चर किया जा रहा है और, अ, कोशिश की जा रही है कि इसका बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन किया जा सके। सो फ्रेंड, जो Snow Trout है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक fish है और Cold Water Fisheries के अंदर आती है। तो अगर आपने क्लासिफिकेशन ऑफ पाइसेस आपने पढ़ा होगा तो आपने स्टार्टिंग में आपने पढ़ा होगा कि उसकी सेवन क्लासेस हैं। उसकी सेवन जो क्लासेस हैं उसमें जो लास्ट उसकी क्लास है जिसको टेलियोस्टोमाई कहा जाता है, टेलियोस्टोमाई जिसके अंदर बोनी फिशेज आती हैं, उसी की सब क्लास जो एक्टिनोप्टेरिजाई है उसकी जो फैमिली है सिप्रिनिडी उसके अंदर ही आती है। ठीक है, तो इसकी जो सब फैमिली है वो साइजोथोरेसिनी है और इसका जूलॉजिकल नेम Schizothorax है। दैट मीन्स जो Snow Trout है वो इसका कॉमन नेम है। ठीक है, तो इसको कॉमनली Snow Trout कहा जाता है और वैसे इसका जो जीनस नेम है वो है Schizothorax. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको Cold Water Fisheries के अंदर आती है, तो वो बहुत ज़्यादा अभी कंसंट्रेशन है हमारे साइंटिस्ट का कि इसको जो है जैसे रिवर्स या स्ट्रीम्स, अ, में ये मिलती है तो वहाँ से इसको लेक या फिर आपके जो मेंटेन्ड जो पॉन्ड्स हैं वहाँ पे इनको कल्चर किया जा सके और इनसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाया जा सके, ठीक है। जबकि जो ब्राउन या फिर रेनबो Trout हैं या कॉमन कार्प्स हैं, इनको तो एक्चुअल में जो फार्मर्स हैं वो इन्हें कल्चर करते हैं, लेकिन कहने का मतलब है कि उनका कमर्शियल प्रोडक्शन करते हैं, लेकिन जो Snow Trout है ये अभी तक एक चैलेंज बनी हुई है कि इसका कमर्शियली इसका प्रोडक्शन करके इससे फ़ायदा उठाया जा सके इस वे में, क्योंकि ये नदियों में जो ठंडी जो रिवर्स हैं वहाँ पे मिलती हैं, हिमालयन रीजन में मिलती हैं, तो वहाँ पे इनका जो फिशिंग है, लोग इनको अपने आप से इनको मार देते हैं अपने फ़ायदे के लिए और उसके बाद फिर उनको बाज़ार में बेचते हैं, ठीक है। तो वहाँ ये रिवर्स में तो इजीली ये ग्रो कर लेती हैं, लेकिन अगर इनको मेंटेन्ड अगर एक fish फार्म बना के इनको कल्चर किया जाए तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो लेकिन आज के टाइम में भी जो हमारी अवेलेबल जो टेक्नोलॉजी है और इन एग्जॉटिक इंडिजीनस फिशेस के साथ साथ हमारी जो ये हिमालयन, जो इंडियन हिमालयन की जो फिशेस हैं उनके साथ में इसको कल्चर करके, जैसे आपके Schizothorax rechardsonii है या Schizothorax नाइजर है, इनको भी जो है हमारी Cold Water Fisheries के अंदर इनको कल्चर करके इनका कमर्शियल प्रोडक्शन करके इनसे फ़ायदा उठाने की हमारी साइंटिस्ट कोशिश कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स, जो हमारी इंडिजिनस फिशेस हैं Cold Water Fisheries की, उसमें जैसे टॉर पुटिटोरा है और Schizothorax rechardsonii है और इसके साथ ही Schizothorax प्रोगेस्टस है, इनको प्रेफरेंस दी जा रही है Cold Water Fisheries के अंदर इनको कल्चर करने की, ठीक है, क्योंकि ये हमारी हिमालयन रीजन में ये सभी जगह मिलने वाली फिशेस हैं और क्योंकि ये सभी जगह मिल रही हैं तो इसलिए इनको बहुत ज़्यादा अमाउंट में इनको कल्चर करके इनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इनका सीड जो है अभी तक हमारे जो फार्मर्स हैं वो नहीं बना पाते हैं अपने मेंटेन्ड इन्वायरमेंट में, इस वजह से, ठीक है। तो आज की जो डेवलप जो हमारी टेक्नोलॉजीज़ हैं, हाईली जो डेवलप्ड टेक्नोलॉजीज़ हैं, उसकी हेल्प से इन फिशेस को एक कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में इनको कल्चर किया जा रहा है, उसी को हम कह रहे हैं cold water fisheries. So friends, जो Snow Trout है इसकी अभी तक की 15 जेनरा इसकी खोज ली गई है और ऑल ओवर वर्ल्ड में इसकी 100 स्पीशीज़ अभी तक पाई गई है और इससे भी ज़्यादा पाई जाती होंगी, अभी उन्हें खोजना बाकी है। तो 100 जो है वो रिकॉर्डेड स्पीशीज़ हैं। इसके अलावा 7 जेनरा और 17 स्पीशीज़ जो हमारी इंडियन सब हिमालयन रीजन है वहाँ पे ये snow trout cold water fisheries के अंदर ये पाई जाती हैं और अभी इसकी लगभग 65 स्पीशीज़ जो Schizothorax जीनस के अंदर आती हैं वो पहचान ली गई हैं।
चलिए देखें कि जो ये fish है Snow Trout ये कैसी दिखती है। सो फ्रेंड यहाँ पे आपको दिखाया गया है दो स्पीशीज Schizothorax की, एक ऊपर वाली देखिए ये है Schizothorax rechardsonii और दूसरी है Schizothorax प्रोगेस्टस। तो आप देखेंगे कि जो इसकी बॉडी है दोनों ही फिशेस की आप देखिए बिल्कुल स्ट्रीमलाइंड है और साथ ही जो इनकी जो स्केल्स हैं वो बहुत ही रिड्यूस टाइप इनमें स्केल मिलते हैं और पूरी बॉडी देखिए स्केल से कवर्ड है। और साथ ही जो इनका लोअर लिप है, इनका माउथ का जो लोअर वाला लिप है वो उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है, चेंजेस इसमें पाए जाते हैं। और साथ ही अगर इनमें बार्बल होंगे तो वो बहुत ही शॉर्ट होंगे या फिर पूरी तरह से बार्बल्स एब्सेंट होंगे। और एक और ख़ास चीज़ है इन फिशेस में आपको जो देखने को मिलती है वो है इनका कॉडल पिडंकल। आप देखेंगे जो इनका एनल फिन है उसके पास से जो इनका कॉडल फिन है वहाँ तक की अगर आप दूरी देखेंगे वो कुछ ज़्यादा ही है इन फिशेस में, तो इसकी जो लंबाई है वो कुछ ज़्यादा रहती है। तो ये जो मॉर्फोलॉजी है वो है Snow Trout fish की। सो फ्रेंड जो Snow Trout जो fish है ये दरअसल दो जीनस को बिलोंग करती है, यानी कि इसमें दो जीनस खोजी गई हैं या दो जीनस इसमें रखी गई हैं जिनको कॉमनली हम Snow Trout कहते हैं। ठीक है, तो पहली वाली है साइजोथोरेक्थिस और दूसरी है Schizothorax. तो इन दोनों ही जीनस की जो फिशेज हैं उनको हम कॉमनली Snow Trout कहते हैं और ये दोनों ही जीनस एक दूसरे से काफ़ी डिफरेंट है और ये डिफरेंशिएशन इनका जो स्नाउट है, यानी कि जो इनका माउथ वाले रीजन में जो इनका स्नाउट है उसके बेस पे इनको दो अलग अलग जीनस दे दिए गए हैं। ठीक है, तो जो साइजोथोरेक्थीज है उसमें जो साइजोथोरेक्थीज की जो फिशेज होंगी इनका जो स्नाउट है वो स्लाइटली पॉइंटेड रहता है और किसी भी तरह का ये सक्टोरियल लिप इनमें नहीं रहेगा, जबकि जो Schizothorax है इनका जो स्नाउट है वो ब्लंट रहेगा और इनका जो लिप है वो सक्टोरियल रहेगा। तो ये इन दोनों का डिफरेंस है जिसके अकॉर्डिंगली ये Snow Trout अलग अलग दो जीनस में रखी गई हैं। सो फ्रेंड अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये राइज होता है कि क्यों जो Snow Trout है इनके Farming की नीड हो गई है हमें या फिर इनको कल्चर करने की नीड हो गई है। तो उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न यह है कि जो हमारी स्ट्रीम है, जो हमारे माउंटेन की जो स्ट्रीम्स हैं वो बहुत ज़्यादा fish प्रोडक्शन को सपोर्ट नहीं करती हैं, यानी कि वहाँ पे इस तरह का माहौल नहीं होता है जहाँ पे कि हम बहुत ही ज़्यादा कमर्शियल प्रोडक्शन इन फिशेस का कर सकें। और दूसरा जो हमारे आसपास के जो वहाँ पे रहने वाले जो लोकेलिटी है वो इन फिशेस को नेट की हेल्प से या ट्रैप्स की हेल्प से या फिर वहाँ पे पॉइजन डाल के सीधे उन नदियों में पॉइजन डाल के इवन इलेक्ट्रिक करंट का यूज़ करके भी लोग जो हैं इनको वहाँ पे इनका मार लेते हैं और उसके बाद इनका जो है अपने फूड के लिए या फिर मार्केट में इनको सेल करते हैं। तो इस वजह से क्या हो रहा है कि जो इनका नंबर है वो धीरे धीरे घटता जा रहा है। दो रीज़न ये है और तीसरा रीज़न ये भी है कि जो ये fish है Schizothorax rechardsonii, मोस्टली यही Snow Trout जो है ये इन रिवर्स में मिलती है और ये लगभग 60 टू 70 परसेंट जो लोग इनको पकड़ते हैं उस उन फिशेस में 60 टू 70 परसेंट जो क्वांटिटी है इन फिशेस की होती है, ठीक है। और लोकली इनको asela कहा जाता है। तो क्योंकि वहाँ पे जो रिवर्स हैं वहाँ पे जब बहुत ज़्यादा विंटर्स के दौरान बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है, पानी बहुत ठंडा हो जाता है, तो उस ठंड से अपने को बचाने के लिए ये नीचे की ओर माइग्रेट करती हैं। और उस दौरान ये जो कश्मीर में हमारी जो उत्तराखंड है और कश्मीर में वहाँ की जो नदियाँ हैं वहाँ तक पहुँचते पहुँचते लोग बीच में ही इनको इनको मार लेते हैं और इनको पकड़ लेते हैं। तो इस वजह से भी जो इनका नंबर है वो धीरे धीरे इनकी पॉपुलेशन कम होती जा रही है। और इवन जो IUCN है, IUCN यानी कि International Union for Conservation of Nature, तो इन्होंने भी इस fish को यानी कि Snow Trout को उन्होंने वल्नरेबल स्पीशीज डिक्लेयर कर दिया है। तो इस Cold Water Fish को बचाने के लिए और इससे बहुत अच्छा फ़ायदा लेने के लिए मैंने जैसे आपको बताया कि जो हमारे जो Fisheries रिसर्च सेंटर्स हैं वहाँ पे इनको कल्चर करने की कोशिश की जा रही है और जो आज की जो डेवलप्ड जो टेक्नोलॉजी है उसके ज़रिए इनको एक मेंटेन्ड इन्वायरमेंट में इनको कल्चर करने की कोशिश की जा रही है, जिससे कि इनसे बहुत से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाया जा सके। सो फ्रेंड, ये जो अलग-अलग कारण हैं जिसकी वजह से इस fish को Farming के ज़रिए इसके नंबर को बढ़ाने की नीड हुई, उसमें सबसे बड़ा एक और रीज़न है कि जो हम इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, यानी कि ये दिन प्रतिदिन जो हमारा इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है और हम जो नेचुरल हैबिटेट है उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं अपने पॉपुलेशन के बढ़ने की वजह से, या फिर जो ये नेचुरल क्राइसिस हैं वो होने की वजह से, या पहाड़ों के आप देख रहे हो जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो पहाड़ों से सिल्ट बहना शुरू हो जाता है और सीधे वो जाके फिर नदियों में नदियों में ही जाता है। तो इस वजह से भी क्या हो रहा है कि जो हैबिटेट है इन फिशेस के वो नुकसान हो रहा है उसको, और साथ ही बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में इन फिशेस को पकड़ने की वजह से इन फिशेस की तादाद दिन प्रतिदिन कम होती जा रही है। तो इसी वजह से ये जो स्पीशीज़ है इसको बचाने के लिए जो हमारे डिफरेंट Fisheries के जो रिसर्च सेंटर्स हैं वहाँ पे इनके Farming के लिए, इन Cold Water Fisheries के Farming के लिए कोशिश की जा रही है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है इनको कल्चर करने का।
चलिए देखें कि Snow Trout का कल्टीवेशन किस तरह से किया जाता है और इनको क्यों चुना गया इनका कमर्शियल प्रोडक्शन करने के लिए। तो इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है इस fish का यूरिथर्मल नेचर। और यूरिथर्मल यानी कि ये किसी भी तरह के पानी में तापमान को, उसके उतार चढ़ाव को ये सहन कर सकती है और किसी भी तरह के माहौल में ये ढल सकती है। यानी कि अगर आप इनको सप्लीमेंट्री फूड दें, ऊपर से कोई अगर चारा भी डालेंगे तो भी ये उस पर जिंदा रह सकती हैं। और इनका जो हर्बीवोरस नेचर है वो भी इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि ये फाइटोफेगस होती हैं, यानी कि प्लांट्स ईटर हैं ये हर्बीवोरस होने की वजह से। और इनको अगर आप सपोज़ अगर आप इनको फूड नहीं भी दे रहे हैं, अगर पानी में एल्गी है तो इनका जो ट्रांसवर्स इंफीरियर माउथ है वो पत्थरों के ऊपर लगी हुई जो एल्गी होती है उसको खुरच के खाने के लिए वो एडेप्टिव होता है। तो इस वजह से इनको कल्चर करने में थोड़ी आसानी होती है। और जो इनका अभी तक जो मैक्सिमम लेंथ रिपोर्ट किया गया है, अगर हम इसको लेंथ वाइज देखें तो कुछ स्पीशीज़ का लेंथ जो है 25 से 60 सेंटीमीटर तक रिकॉर्ड किया गया है और इनका वेट 1.5 से लेके 5 केजी तक इनका वेट रिकॉर्ड किया गया है। तो इनका वेट भी बहुत अच्छा रहता है, इस वजह से भी इनको कल्टीवेशन के लिए इनके बारे में सोचा गया। और इनकी जो फिकंडिटी है, फिकंडिटी यानी कि जो इनके एग ले करने की जो नंबर है, ये बहुत ही हज़ारों की तादाद में कह सकते हैं एग ले करती हैं। जैसे दस हज़ार से लेके चालीस हज़ार मैक्सिमम इनका एग ले करने का इनका नंबर होता है। और अगर हम Schizothorax rechardsonii के केस में देखें तो इसकी फिकंडिटी जो है, टोटल फिकंडिटी इसकी बीस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार एग पर केजी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग ये दे सकती है। और अगर इनके स्पॉनिंग एरियाज़ के बारे में अगर हम देखते हैं तो ये उथला पानी जिसे कहते हैं, यानी कि शैलो क्लियर वाटर, उस तरह के पानी को ये अपने स्पॉनिंग एरिया के लिए चुनती हैं, या फिर वो पानी थोड़ा सैंडी होना चाहिए, रेतीला होना चाहिए, और साथ ही अगर उसमें छोटे-छोटे से पत्थर जिन्हें कि आप ग्रेवल बेड बोलते हैं, तो उस तरह का अगर ग्रेवली बेड अगर उसमें होगा तो भी ये उस तरह की एरिया को अपनी स्पॉनिंग एरिया चुनती है। और इस तरह की एरिया में लगातार धीरे-धीरे पानी का बहाव होता रहता है, तो उस तरह की एरिया को ये अपना स्पॉनिंग एरिया चुनती है। चलिए अब इनके स्पॉनिंग सीजन के बारे में जान लें। सो फ्रेंड, क्योंकि जो Schizothorax है या Snow Trout है, ये डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ को बिलोंग करती है और डिफरेंट एलिवेशन में रहती है, और उन एलिवेशंस का टेम्परेचर भी डिफरेंट होने की वजह से ये पूरे साल भर में जब पानी का टेम्परेचर 18 से लेके 21.5 डिग्री सेल्सियस तक होता है तो उस दौरान ये ब्रीड करती है। और यहाँ पे कुछ आपको स्पीशीज़ के यहाँ पे ब्रीडिंग टाइम दिखाया गया है, जैसे Schizothorax rechardsonii और Schizothorax प्लेजियोस्टोमस। इसका ब्रीडिंग सीजन जो है जैसे ही समर स्टार्ट होते हैं तो तभी इसकी ब्रीडिंग टाइम होता है। इसी तरह से Schizothorax नाइजर, ये फरवरी के लास्ट वीक से इसका ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट होता है और मिड अप्रैल तक रहता है। जबकि Schizothorax कर्वीफ्रॉन्स ये मई टू जुलाई ये ब्रीड करती है और कश्मीर में ये जून के दौरान ये ब्रीडिंग करती है। तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट आपको ये जो स्पीशीज़ यहाँ पे Snow Trout की दिखाई गई हैं तो इनका ग्रोथ रेट भी अलग-अलग है, या कंबाइनली हम कह सकते हैं कि जो Snow Trout है इसका ग्रोथ रेट बहुत ही स्लो होने की वजह से इनकी मैच्योरिटी बहुत देर में आ पाती है। तो मैच्योर होते होते इन्हें दो से तीन साल लग जाते हैं। तो एक ये भी सबसे बड़ा रीज़न है जिस वजह से जो fish फार्मर्स हैं इनको कल्चर नहीं करते हैं, इनका कमर्शियल प्रोडक्शन नहीं करते हैं। इसी वजह से इनके सीड्स भी इजीली अवेलेबल नहीं होते हैं। सो फ्रेंड्स, Snow Trout की Farming आज के दौर में भी आम नहीं हो पाई है, जैसे कि बाकी की फिशेस का कमर्शियल प्रोडक्शन किया जाता है उस तरह से, क्योंकि आज भी इनके सीड्स आसानी से अवेलेबल नहीं है और आज भी हमारे साइंटिस्ट या fish फार्मर्स जो इन्हें कल्चर करना चाहते हैं इनके सीड्स इनके हैबिटेट से लेते हैं, यानी जिन नदियों में ये पाई जाती हैं वहाँ से इनके सीड्स कलेक्ट किए जाते हैं। लेकिन इंडिया में वाइल्ड स्टॉक के जरिए Snow Trout की आर्टिफिशियल ब्रीडिंग कराने में हमारे साइंटिस्ट पहली बार नाइनटीन एटीज़ के दौरान कश्मीर में वहाँ के साइंटिस्ट ने हमारे ये एक्सपेरिमेंट किए थे। उस दौरान वो सक्षम हुए और उस दौरान Snow Trout के वाइल्ड स्टॉक में इनकी कुछ स्पीशीज जैसे Schizothorax rechardsonii, Schizothorax eosinus, Schizothorax niger, S micropogon, S longipinnis और एस कर्वीफ्रॉन्स, इन स्पीशीज की आर्टिफिशियल ब्रीडिंग करा के सीड्स तैयार किए गए। लेकिन अब भी इस फील्ड को एक अदर टेक्नोलॉजी का इंतज़ार है जिसमें फार्म में ही पाली गई फिशेस से सीड्स तैयार की जा सके। इसी तरह की लेट नाइन्टीज़ के दौरान जो है सफलता हमारे scientist ICAR-DCFR Chirapani में है, ये कुमाऊं में, कुमाऊं यानी कि उत्तराखंड में, वहाँ पे जो है, और ये जो चिरापानी है ये चंपावत में है, वहाँ के वैज्ञानिकों ने पहली बार Schizothorax rechardsonii और Schizothorax niger snow trout fishes को अपने फील्ड सेंटर में ही इंड्यूस स्पॉनिंग के जरिए, जिसमें उन्होंने सिंथेटिक हार्मोन्स का इस्तेमाल किया था, इन फिशेस के सीड्स प्रोड्यूस करने में वो सक्षम हुए और उनकी यही सफलता इस फील्ड में यानी फील्ड सेंटर में ही सीड्स प्रिपेयर करने की तकनीक एक मील का पत्थर साबित हुई।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो Snow Trout है इनके seeds directly natural river water से ही कलेक्ट किए जाते हैं, यानी कि जहाँ पे मिलती हैं वहाँ पे ही उन नदियों से ही इनके जो शीट्स हैं वो कलेक्ट किए जाते हैं, क्योंकि जो लोकल fish फार्मर्स हैं उनके पास इसके शीट्स अवेलेबल नहीं है। इस वजह से जैसे बाकी की फिशेस के शीट्स इजीली अवेलेबल होते हैं, जैसे कार्प्स हैं, कैट फिशेस हैं, लेकिन इनका किसी भी तरह का प्रोडक्शन ना होने की वजह से इन फिशेस का, इनके लिए कोई भी पर्टिकुलर हैचरी ना होने की वजह से इनका कमर्शियल सीड प्रोडक्शन अभी तक नहीं हो पाया है। ठीक है, तो इस वजह से सीधे डायरेक्टली इनके नेचुरल हैबिटेट से ही सीड्स कलेक्ट किए जाते हैं। उसके बाद जब सीड्स कलेक्ट कर लिए जाते हैं तो उस, उनको जो है बिल्कुल बहुत ही केयर के साथ में उनका इंक्यूबेशन किया जाता है, यानी कि सीड्स से जो फ्राइज़ हैं या फिंगरलिंग्स हैं वो तैयार किए जाते हैं। तो उस दौरान इन एग्स को बहुत ही केयर के साथ में इनको रखना होता है, क्योंकि इसी टाइम पे इनमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन के चांसेस रहते हैं और अगर इन एग्स को प्रॉपरली अगर इनको केयर नहीं किया गया तो इनमें कई तरह के डिजीज़ होने के चांसेस होते हैं और इस वजह से पूरा का पूरा आपका स्टॉक जो है, कई बार हिमालयाज़ के जो फार्म्स हैं वहाँ पे कई बार जो साइंटिस्ट हैं या जो हमारे फार्मर्स हैं उनको बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ है। तो एक बहुत ही अच्छी मेंटेनेंस चाहिए इन ब्रूड स्टॉक को मेंटेन करने के लिए। इनको उस टाइम पे न्यूट्रिशियस फूड इनको प्रोवाइड करना होता है और केयरफुल हैंडलिंग चाहिए इन फर्टिलाइज्ड एग की, और साथ ही time to time fungal infection ना हो उसके लिए टाइम टू टाइम इनको मैलेचाइट ग्रीन, इसका एक पर्टिकुलर रेशियो यहाँ पे दिया गया है, इनको बार बार उससे वॉश करना होता है और ट्रेस का जिनमें कि ये एग्स हैं उनको बार बार देखते रहना होता है ताकि किसी भी तरह का इनमें इन्फेक्शन ना हो। तो अगर प्रॉपर केयर के साथ में जब इनको इंक्यूबेट किया जाता है इनके एग्स को, तो 94% सर्वाइवल चांसेस होते हैं इनके एग्स के। और इस तरह से जो एग्स सर्वाइव कर जाते हैं तो उसका आगे फिर आगे की प्रोसेस यानी कि उनके आगे कल्चर करने की प्रोसेस की जाती है। सो फ्रेंड्स, जो आज के टाइम की जो इम्प्रूव टेक्नोलॉजी है उसके थ्रू 80 टू 90 परसेंट जो है कई हैचरीज़ में, हैचरीज़ के जो हमारे साइंटिस्ट हैं या हमारे जो फार्मर्स हैं उनको सक्सेस मिली है आज की इम्प्रूव्ड टेक्नोलॉजी के ज़रिए। और ये जो हैचरीज़ हैं कश्मीर में है, हिमाचल प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश में है, और अभी तो हमारे भीमताल में भी इस पे रिसर्च होती है।
चलिए देखें कि वो क्या कारण है जिसकी वजह से Snow Trout Farming हमेशा अफेक्टेड रहती है और इस पे प्रभाव पड़ता है और प्रॉपर Snow Trout Farming नहीं हो पाती है। तो नाइनटीन नाइन्टीज़ के दौरान जब ये Snow Trout की Farming स्टार्ट हुई, उस टाइम पे बहुत सारे फार्म्स जो कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में और सिक्किम में हुआ करते थे। तो उस टाइम पे जो ये एक्वा कल्चर की फैसिलिटी थी वो मेनली पानी के पानी के अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करती थी और उसकी क्वांटिटी पे डिपेंड करती थी। और बहुत सारे इनमें फार्म्स ऐसे थे जो डायरेक्ट Snow से मेल्ट हुए पानी पे डिपेंड करते थे। तो इस वजह से क्या होता था उस टाइम पे या अभी भी फरवरी से लेके सितंबर तक इनमें, इन फार्म्स में हैवी सिल्ट का लोड होने की वजह से इनमें Snow Trout Farming अफेक्टेड रही। और इसका एक बड़ा कारण ये भी था कि जो मिट्टी का कटान था वो भी जो है बह के, मिट्टी बह के इन फार्म में पहुँच जाती है और और मिट्टी के बहने का कारण था डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ों का कटाव। तो अभी भी जो Snow Trout की Farming है वो मेनली अक्टूबर से जनवरी तक जब सिल्ट लोड इसमें कम होता है तो उस टाइम पे Snow Trout Farming थोड़ी सी अपना परफॉर्मेंस दिखा पाती है, अदरवाइज़ ये हमेशा ही अफेक्टेड रही है। चलिए अब देखें कि एक कॉमन fish फार्म को बनाने के लिए क्या-क्या बातों का ध्यान रखा जाता है और ये किस तरह का होता है। तो सबसे पहले फार्म बनाने के पहले उसके लिए जगह का चुनाव करते टाइम पे इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि टोपोग्राफी। टोपोग्राफी यानी कि उस जगह का शेप कैसा है, उस लैंड का शेप कैसा है। दूसरा, वहाँ की मिट्टी, उस मिट्टी में पानी को पकड़ के रखने की एबिलिटी होनी चाहिए। और तीसरा है वाटर सप्लाई, यानी कि पानी का प्रॉपर सप्लाई उस जगह पे होना चाहिए जहाँ पे कि fish फार्म बनाने के लिए सोचा जाता है। और जो Snow Trout की Farming के लिए या फिर किसी भी पर्टिकुलर fish फार्म को बनाने के लिए उसमें जो अलग-अलग तरह के पॉन्ड्स होते हैं उसके बारे में अब हम जानेंगे। तो सबसे पहले एक अच्छे fish फार्म को सक्सेसफुल बनाने के लिए जो अलग-अलग चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए वो सबसे पहले या बनानी चाहिए वो है सबसे पहले हेड पॉन्ड। और ये हेड पॉन्ड दरअसल एक वो पॉन्ड होता है जिस जो पानी के सोर्स के पास में होता है, जहाँ पे कि पूरे फार्म के लिए वाटर सप्लाई इस हेड पॉन्ड के जरिए पूरी की जा सके। तो इस हेड पॉन्ड में लगातार पानी का जो है बहाव बने रहना चाहिए, यानी कि जहाँ से भी पानी आ रहा है वो इसमें कलेक्ट कर लिया जाता है और यहीं से फिर दूसरे जो पॉन्ड्स होते हैं fish फार्म में उनको वाटर सप्लाई की जाती है।
इस सेगमेंट में आपको एक fish फार्म में किस तरह के उसके पॉन्ड्स बने होते हैं उसका एक इंफ्रास्ट्रक्चर आपको यहाँ पे दिखाया गया है। तो सबसे बड़ा पॉन्ड जो इसमें सेंटर में दिखाया गया है वो हेड पॉन्ड है, जिसमें लगातार पानी की सप्लाई होती रहती है और इसी पॉन्ड से फिर बाकी के जो fish फार्म में जो पॉन्ड्स हैं उनको वाटर सप्लाई होती है। तो आप देखिए ए में ब्रीडिंग पॉन्ड है और ये बिल्कुल जहाँ पे पानी की लगातार सप्लाई हो रही है या जहाँ से पानी आ रहा है वहाँ पे बने होते हैं ब्रीडिंग पॉन्ड। उसके बाद आपको इसी के पास में आपको हैचिंग पिट्स दिखाई दे रहे हैं। देन सी में देखिए आप नर्सरी पॉन्ड आपको दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद डी में रेयरिंग पॉन्ड है, देन ई में स्टॉकिंग पॉन्ड है, उसके बाद एफ में देखिए मार्केटिंग पॉन्ड है। तो इन सभी पॉन्ड्स के बारे में हम आगे नेक्स्ट सेगमेंट में जानेंगे। हेड पॉन्ड के बाद जो नेक्स्ट पॉन्ड है उसे हम कहेंगे हैचिंग पिट्स, या इन्हें हैचिंग पॉन्ड्स भी कहते हैं या स्पॉनिंग पॉन्ड भी कहते हैं। और ये पॉन्ड जो है बाकी के पॉन्ड से थोड़ी सी साइज में छोटे होते हैं और ये टैंक की तरह के ही होते हैं दरअसल। और इनकी जो लंबाई है आठ फीट लंबे, चार फीट चौड़े और दो फीट इनकी गहराई होती है। इनमें जो फर्टिलाइज्ड एग हैं उनको हैचिंग के लिए उनको रखा जाता है और ये पॉन्ड हमेशा जहाँ पे लगातार पानी की सप्लाई होती रहे उस जगह पे ये रहते हैं। मोस्टली जो नदियाँ हैं उनके पास में ही, जहाँ से कि लगातार पानी की सप्लाई होती रहे उसके पास में ही ये पॉन्ड बनाए जाते हैं और लगातार एग्स का एयरेशन होता रहे, यानी कि उनको लगातार ऑक्सीजन मिलती रहे, उसके लिए लगातार इसमें पानी की सप्लाई रखी जाती है। और इन टैंक्स में ही हापा जिसे कहा जाता है, जो कि हैचिंग हापा होते हैं दरअसल कपड़े के बने हुए, और अंदर से उसमें मॉस्किटो नेट होता है, तो उसके अंदर ये फर्टिलाइज्ड एग रखे जाते हैं फर्टिलाइजेशन के बाद उनकी हैचिंग के लिए। और इसके बाद जो नेक्स्ट पॉन्ड है उसे कहेंगे नर्सरी पॉन्ड, और इन नर्सरी पॉन्ड को ट्रांसप्लांटेशन पॉन्ड्स भी कहा जाता है। और इनकी जो लंबाई और चौड़ाई है पचास फीट लंबे, पचास फीट चौड़े और साथ ही चार फीट ये गहरे होते हैं। ये पॉन्ड मोस्टली जो है सीजनल होते हैं क्योंकि समर्स के दौरान ये सूख जाते हैं और इनमें तीन से पाँच दिन बड़े जो एग से निकले हुए जो फ्राइज हैं उनको इसमें ट्रांसफ़र किया जाता है और जहाँ पे कि ये थर्टी डेज तक बने रहते हैं इन नर्सरी पॉन्ड्स में। यहाँ पे आपको क्लॉथ हापा दिखाया गया है जिसके अंदर हैचिंग कराई जाती है इन एग्स की, जिससे कि बाद में फ्राइज निकलते हैं। तो इन हैचिंग हापा को हैचिंग पिट के अंदर ही इनको रखा जाता है और इसमें मॉइस्चर लगातार बना रहे और एग्स में किसी तरह का और इन्फेक्शन ना हो या दूसरे किसी और fish के एग्स उसमें मिक्सअप ना हो, उसके लिए भी इसका बड़ा अच्छा उपयोग किया जाता है। और जब ये हैचिंग हो जाती है इस हापा के अंदर, उसके बाद जब तीन से पाँच दिन इन फ्राई को यहाँ पे हो चुके होते हैं, उसके बाद इनको नर्सरी पॉन्ड में इनको ट्रांसफ़र किया जाता है।
नर्सरी पॉन्ड के बाद जो नेक्स्ट पॉन्ड है उसे कहेंगे रेयरिंग पॉन्ड। और इन रेयरिंग पॉन्ड की जो लंबाई है वो 90 फीट लंबे, 30 फीट चौड़े और 4 फीट ये गहरे होते हैं। और ये रेयरिंग पॉन्ड भी जो है स्पॉनिंग पॉन्ड और नर्सरी पॉन्ड के आसपास ही रहते हैं। और इनमें दो से तीन महीने तक की जो फ्राई हैं उनको पालने के लिए इन रेयरिंग पॉन्ड का यूज़ किया जाता है। और ये रेयरिंग पॉन्ड इसके अलावा भी अलग अलग एज की फिशेस को रखने के लिए बनाए जाते हैं। जैसे किसी में एक से दो साल की फिशेज हो सकती हैं और किसी रेयरिंग पॉन्ड में तीन साल तक की जो फिशेज हैं वो रखी जाती हैं। सो फ्रेंड, रेयरिंग पॉन्ड के अलावा नेक्स्ट जो पॉन्ड है उसे कहेंगे स्टॉकिंग पॉन्ड। और स्टॉकिंग पॉन्ड सबसे लंबा पॉन्ड है, इसमें 300 फीट लंबा ये होता है और 88 फीट चौड़ा और 6 फीट गहरा होता है। और स्टॉकिंग पॉन्ड जैसा कि इसकी जो चौड़ाई है, लंबाई है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो इसमें आसानी से नेटिंग की जा सकती है और आसानी से फिशेस को कैच किया जा सकता है। तो इनके अलावा भी जो एक फ़िश फार्म है वहाँ पे जो फिशेस अगर कुछ बीमार हो गई हैं तो उनके लिए क्वारंटीन पॉन्ड होता है जहाँ पे कि ऐसी बीमार फिशेस का ट्रीटमेंट किया जाता है। इसके अलावा फाइनली मार्केटिंग पॉन्ड भी होता है जिसमें से कि फाइनली अगर जो सेल करने वाली जो फ़िश हैं उनको इन मार्केटिंग पॉन्ड में रखा जाता है। सो फ्रेंड्स, एक फ़िश फार्म के बनने के बाद उसको मेंटेन करना सबसे बड़ा चैलेंज होता है एक फ़िश फार्मर के लिए। तो उसके मेंटेनेंस के लिए जो सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली जो फैक्टर्स हैं उस फ़िश फार्मर के लिए वो ये हैं कि सबसे पहले उसे कंट्रोल करना होता है एक्वेटिक वेजिटेशन में, यानी कि पानी में जो अपने आप से जो पेड़ पौधे उगा रहे हैं उनमें उसको ध्यान देना होता है ताकि उसमें यूट्रोफिकेशन की प्रोसेस ना हो सके। इसके बाद है restoration and improvement of pond bottom, यानी कि जो जो पॉन्ड है उसकी तली का फिर से इम्प्रूवमेंट करना और उसकी साफ़ सफाई रखते रहना टाइम टू टाइम। इसके अलावा लाइमिंग करना उसमें, यानी कि टाइम टू टाइम उसमें चूना उसको डालना ताकि उसमें डिजॉल्व ऑक्सीजन बनी रहे। इसके अलावा पॉन्ड का फर्टिलाइजेशन करना और साथ ही control of various physico chemical factors, इस पे भी उसको ध्यान रखना है। और इसके अलावा जो फ़िश डिजीज़ेस हैं उनमें ध्यान रखना है ताकि अगर एक फ़िश को कोई डिजीज़ होगी तो दूसरी फ़िशेस को ना हो और जिससे कि उसका पूरा जो फार्म है वो ख़त्म ना हो, कल्चर उसका ख़त्म ना हो और उसको नुकसान ना हो, उसके लिए उसे ध्यान रखना होता है। इसके अलावा उस फार्म के अंदर, उस पॉन्ड के अंदर किसी तरह की जो प्रिडेटरी फिशेज़ हैं वो ना हो, इस पे उन्हें खास ध्यान रखना होता है ताकि जो उनका कल्चर है वो उसको ख़त्म ना कर सके इस तरह की जो प्रिडेटरी फिशेज़ होती हैं। और इसके अलावा एक्वेटिक इंसेक्ट्स का भी उसको कंट्रोल करना होता है और साथ ही आर्टिफिशियल फीडिंग भी उन्हें टाइम टू टाइम उस पॉन्ड की देखती रहने होती है। अगर पॉन्ड में फूड अवेलेबल नहीं है तो आर्टिफिशियल फूड भी उनको फिशेज़ को देना होता है।
और इसके अलावा पूरा जब कल्चर हो चुका है तो उसकी किस तरह से फिशिंग करनी है और किस तरह से उस fish को मार्केट में सेल करना है, यानी कि अपना मार्केट भी उनको देखना होता है। तो ये डिफरेंट मैनेजमेंट के एस्पेक्ट्स हैं जो एक fish फार्मर को या fish Farming के दौरान ध्यान में रखनी होती है। चलिए एक बार फिर से fish फार्म में जो अलग-अलग तरह के जो पॉन्ड होते हैं उनको रिवाइज कर लें। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि fish फार्म में एक सबसे बड़ा पॉन्ड होगा जिसे कहेंगे हेड पॉन्ड, जहाँ से पूरे fish फार्म को पानी की सप्लाई की जाती है और इसी को हम हेड पॉन्ड कह रहे हैं। और ये हेड पॉन्ड जहाँ पे पानी की सप्लाई होगी, जहाँ से लगातार पानी आता रहता है, वहाँ पे ये टैंक बनाया जाता है। और इसी से लगे हुए फिर हमने देखा था ब्रीडिंग पॉन्ड। इन ब्रीडिंग पॉन्ड्स में ब्रीड कराया जाता है फिशेस को। और उसके बाद हैचिंग पिट, हैचिंग पिट में जहाँ पे कि हापा का यूज़ करके जो एग्स हैं उनको इंक्यूबेट किया जाता है। उसके बाद फिर हमने देखा था नर्सरी पॉन्ड। नर्सरी पॉन्ड में जहाँ से दो से सॉरी तीन से पाँच दिन तक की जो फ्राई होती हैं वो यहाँ पे लाके इसमें रखी जाती हैं और यहाँ पे लगभग एक महीने तक नर्सरी पॉन्ड में वो फिशेज रहती हैं। उसके बाद फिर हमने देखा था रेयरिंग पॉन्ड। तो रेयरिंग पॉन्ड में हमने देखा था कि ये कई तरह की, कई हो सकता है इनका नंबर, क्योंकि इनमें अलग-अलग एज की जो फिशेज हैं उनको रेयर किया जाता है, उनको इसमें आगे उनकी ग्रोथ के लिए उनको यहाँ पे पाला जाता है। और इस तरह से ये जो ये रेयरिंग पॉन्ड है इनमें दो से तीन महीने तक की फिशेस के लिए अलग पॉन्ड होगा। इसी तरह से एक साल की जो फिशेज हैं उनके लिए अलग होगा और इसी तरह से दो से तीन साल वाले के लिए अलग-अलग होगा। तो इस तरह से ये रेयरिंग पॉन्ड होते हैं। फिर हमने देखा था स्टॉकिंग पॉन्ड। तो स्टॉकिंग पॉन्ड में हमने देखा था ये साइज वाइज कुछ ज़्यादा बड़े होते हैं और इनमें नेटिंग भी की जा सकती है, ये इतने बड़े होते हैं ये। उसके बाद फाइनली हमने देखा था मार्केटिंग पॉन्ड, जिसमें कि फाइनली वो फिशेज रखी जाती हैं जिनको फाइनली सेल करना होता है। इसके अलावा भी हमने कई और भी पॉन्ड देखे थे जिसमें क्वारंटीन पॉन्ड हमने देखा था। तो क्वारंटीन पॉन्ड में उन फिशेस को रखते हैं जहाँ पे जिन फिशेस को इन्फेक्शन हो चुका होता है और उनके इलाज के लिए क्वारंटीन पॉन्ड में उनको बाकी की जो अच्छी फिशेस हैं उन फिशेस से उनको अलग इन क्वारंटीन पॉन्ड में रखा जाता है। तो इस तरह से एक fish फार्म बनाया जाता है। Snow Trout Farming के बारे में डिटेल में जानने के बाद यही कंक्लूजन निकलता है कि इंडिया के हिमालयन क्षेत्रों से लगी हुई नदियों में मिलने वाली इन फिशेस का कल्चर अभी भी बहुत स्लो है, यानी अभी भी ये फिशेस हमारे लिए फूड की तरह इजीली अवेलेबल नहीं है। और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है इनका सही डाटा का न होना, फंड की कमी का होना और ट्रेंड लोगों का न होना जो इनको पालने में सक्षम हो, और इन फार्म्स का सही डिज़ाइन का न होना और सही जगहों पे न बना होना, और ये सभी कारण जो है Snow Trout Farming की कमी के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं या दोषी हैं। इसके अलावा जो Trout Farming है वो अभी भी इसका रिसर्च जो है होना इस पे बाकी है और इसका रिसर्च ही बहुत लेट यानी कि 1970s के दौरान central government research centre inland fisheries research institute के तहत शुरू हुई और बाद में इसी इंस्टीट्यूट के प्रयासों से एक और इंस्टीट्यूट सेंटर या रिसर्च सेंटर का निर्माण हुआ और स्पेशली ये जो रिसर्च सेंटर हैं ये Cold Water Fisheries पर काम करते हैं और जैसा इसका नाम है national research centre on cold water fisheries, तो ये बेसिकली कुमाऊं में है, कुमाऊं के उत्तराखंड में। और यहाँ पे ये cold water fisheries research institute जो कि भीमताल में है और इन शॉर्ट इसको ICAR-DCFR के नाम से जाना जाता है। ये इंस्टीट्यूट अभी Snow Trout Farming या Cold Water Fisheries के Farming के लिए ये रिसर्च कर रहे हैं और उस पर काम कर रहे हैं, जिससे कि कंट्रोल्ड कंडीशन में जो ये हिमालयाज में मिलने वाली जो ये Trout फिशेस हैं इनका आसानी से कल्चर किया जा सके। सो फ्रेंड्स, Snow Trout जो कि इंडिया की हिमालयन रीजन की सबसे इम्पॉर्टेंट फिशेस का ग्रुप है, अब अपने सेंसिटिव स्टेज में पहुँच चुकी है। सेंसिटिव से मतलब धीरे-धीरे इनका नंबर बहुत कम होते जा रहा है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है हम इंसानों का इनके हैबिटेट में दखल देना। दखल देने से मतलब है कि इनको बुरी तरह से इनकी फिशिंग करना और इनके हैबिटेट को ख़त्म करना और साथ ही इसके लिए प्राकृतिक आपदाएँ भी रिस्पॉन्सिबल हैं। तो आज के समय की ये ज़रूरत हो गई है कि जब इन्हें इनके हैबिटेट में ही बचाया जाए जिससे इनका नंबर बढ़े और ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप की जाए जिससे आर्टिफिशियल ब्रीडिंग के जरिए इनके हैबिटेट के बाहर एक कंट्रोल्ड कंडीशन में इनके सीड्स प्रोड्यूस कर इनके नंबर को बढ़ाया जाए और साथ ही उन वाटर बॉडीज़ में जहाँ ये पाई जाती हैं उनको अभ्यारण्य का रूप देकर वहाँ पे फिशिंग बैन करनी होगी, तभी जो है इनके नंबर को बढ़ाया जा सकता है और इनको लुप्त होने से बचाया जा सकता है। अंत में Snow Trout Farming के लिए यही कहा जा सकता है कि आर्टिफिशियल ब्रीडिंग के जरिए Snow Trout के सीड्स को हैचरी में ही प्रोड्यूस कर इनके कमर्शियल प्रोडक्शन को बढ़ावा दिया जा सकता है और साथ ही गैमेट्स का क्रायो प्रिजर्वेशन के जरिए लंबे समय तक गैमेट्स को आर्टिफिशियल ब्रीडिंग के लिए रखा जा सकता है और ये Cold Water Fisheries में Farming के लिए क्रायो प्रिजर्वेशन भी एक बहुत ही अच्छा टूल की तरह ये वर्क कर सकती है इन गैमेट्स को प्रिजर्व करने के लिए और आगे की ब्रीडिंग कराने के लिए काफ़ी हेल्प हो सकती है, जिससे कि Cold Water Fisheries को और बढ़ाया जा सके। तो इसी के साथ ही Snow Trout Farming का ये लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। I hope this lecture will help you in your studies. Thank you.